दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम संसद और विधानमंडल संबंधी कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को याद करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों, संसद के संबंध में हम कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं, उसके बाद संसद से संबंधित, विधानमंडल से संबंधित जो भी अनुच्छेद पूछे जाते हैं उनको हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। संसद यानी कि Parliament भारत का एक विधायी निकाय है। विधायी निकाय से तात्पर्य होता है कि एक संवैधानिक निकाय है, यानी कि संसद का कहीं ना कहीं, Parliament का कहीं ना कहीं संविधान में वर्णन किया गया है। क्लियर। संसद के प्रमुख कार्य क्या होते हैं? तो संसद के प्रमुख कार्य होते हैं कार्यपालिका का नियंत्रण करना, यानी कि जो भारत की कार्यपालिका है उसका नियंत्रण कौन करेगा? संसद करेगा। दूसरा, कानून बनाना, जो भी भारत में कानून बनाता है कौन बनाता है? संसद बनाता है। तीसरा, वित्त वित्त का नियंत्रण करना। चौथा है विमर्श शुरू करना। चौथा है संवैधानिक कार्य, यानी कि संविधान में कोई भी संशोधन करना है, कोई भी अधिनियम बनाना है तो कौन बनाएगा? संसद बनाएगा। ठीक है। नेक्स्ट है निर्वाचन संबंधी कार्य। देखिए निर्वाचन संबंधी कार्य भी कौन करेगा? संसद करेगा। नेक्स्ट है न्यायिक कार्य। तो ये प्रमुख कार्य हैं संसद के। ये संसद कार्य करती है, लेकिन कहाँ करती है? हमेशा याद रखना, संसद और विधानमंडल में हमें अंतर याद रखना है कि इतने कार्य सेंट्रल लेवल पे यदि कोई करेगा तो कौन करेगा? संसद करेगा। और यदि राज्य स्तर पर, किसी भी राज्य की बात करें, राज्य स्तर पर यदि यही सेम कार्य कोई कर रहा है तो कौन करेगा? विधानमंडल करेगा। ठीक है। तो संसद में और विधानमंडल में हमें हमेशा अंतर याद रखना है कि राज्य स्तर पर यदि कोई कर रहा है तो विधानमंडल करेगा और राष्ट्र स्तर पर यदि कोई कर रहा है तो कौन करेगा? संसद करेगा। ठीक है। तो हम जान लेते हैं कि संसद के अंग कितने होते हैं, संसद के सदन कितने होते हैं। हमेशा पूछा जाता है और परीक्षा में कन्फ्यूज भी करता है। तो संसद के तीन अंग होते हैं, कौन कौन से होते हैं? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि संसद तीन अंगों से मिलकर बनती है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। क्लियर। लेकिन यदि सदन पूछता है कि संसद के सदन कितने होते हैं तो संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। देखिए लोकसभा को अस्थायी सदन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि लोकसभा कभी भी भंग हो सकती है। राज्यसभा को स्थायी सदन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती। राज्यसभा के दो बटे तीन सदस्य प्रत्येक दो साल में सेवानिवृत्त होते रहते हैं, इसीलिए राज्यसभा कभी भंग नहीं होती, इसलिए इसको क्या कहते हैं? स्थायी सदन कहते हैं। लोकसभा और राज्यसभा में कुछ बेसिक डिफरेंस और हैं, वो भी आप जान लीजिए। देखिए लोकसभा के जो सदस्यों की अवधि होती है, जो कार्यकाल होता है, वो पाँच वर्ष होता है, यानी कि जो आपके सांसद हैं, ठीक है, वो पाँच साल के लिए ही निर्वाचित होते हैं, जबकि राज्यसभा में ऐसा नहीं है। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो छः साल के लिए चुने जाते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। राज्यसभा के जो सदस्य हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, जबकि लोकसभा के क्या है, प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। ठीक है। और यदि हम बात करें लोकसभा सदस्यों की जो न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। और यदि बात करें राज्यसभा के सदस्यों की तो कितनी होनी चाहिए न्यूनतम आयु? तीस वर्ष। तो ये कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट डिफरेंस थे। इसके बाद डिटेल में तो जब भी हम लोकसभा और राज्यसभा पढ़ेंगे उस तब तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन कुछ बेसिक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। अब देखिए लोक संसद और विधानमंडल से संबंधित जो अनुच्छेद पूछे जाते हैं वो हम याद करेंगे। ठीक है, बहुत ही सरल ट्रिक के माध्यम से आपको केवल एक शब्द याद रखना है और एक संख्या याद रखना है। शब्द क्या है? शब्द है सरल और संख्या क्या है? सेवेंटी नाइन। ठीक है, तो दोनों चीज़ें आपको याद रखना है। एक शब्द है सरल और एक संख्या है 79, ठीक है। यदि आप इतनी दो चीज़ें याद रखते हैं तो आपको यहाँ से छः अनुच्छेद, बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद याद हो जाएंगे। कैसे, चलिए हम बताते हैं। देखिए सरल के यहाँ सा से हमारा क्या बनता है? संसद, ठीक है। रा से हमारा क्या बन जाता है? राज्यसभा। ला से हमारा क्या बन जाता है? लोकसभा। क्लियर। और 79 के बाद आप आगे बढ़ते जाइए, 79 में संसद का वर्णन किया गया है कि भारत के लिए एक संसद होगी, ठीक है। और 80 में कहा गया है कि भारत की एक राज्यसभा होगी, यानी कि अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के संबंध में वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 21 में लोकसभा के संबंध में वर्णन किया गया है कि भारत की एक लोकसभा होगी, क्या क्या कार्य होंगे, ये सभी जो वर्णन है अनुच्छेद इक्यासी में किए गए हैं, ठीक है। यदि हम राज्य स्तर की बात करें तो प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा और जो संसद काम करती है राष्ट्र स्तर पर वही विधानमंडल काम करेगा, लेकिन राज्य स्तर पर, ठीक है। तो जो विधानमंडल है उसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में, 168 में। अब इसको हम कैसे याद रखेंगे? देखिए हमने एक संख्या, हम आपको बता दें कि जो संसद काम करती है राष्ट्र स्तर पर वही विधानमंडल काम करता है राज्य स्तर पर, और जो राज्यसभा काम करती है रा, राष्ट्र स्तर पर वही कहती है विधान परिषद, और जो लोकसभा काम करती है वही करती है राज्यसभा ले, विधानसभा, लेकिन राष्ट्र स्तर पर और राज्य स्तर पर। क्लियर। इतनी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए कि लोकसभा, विधानमंडल और संसद एक ही चीज़ है, ठीक है। राज्यसभा और विधान परिषद एक ही चीज़ है, लोकसभा और विधानसभा एक ही चीज़ है, लेकिन इनका कार्य होता है राष्ट्र स्तर पर और इनका कार्य होता है राज्य स्तर पर। क्लियर। ये चीज़ बेसिक सी चीज़ें हैं, आप लोगों को पता वैसे भी होंगी। तो चलिए हम देख लेते हैं विधानमंडल का वर्णन किया गया अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में, इसको हम कैसे याद रखेंगे। देखिए हमने एक संख्या याद की थी 79, ठीक है, और 79 में हमें प्लस करना है 89। जैसे ही हम 89 प्लस करेंगे तो क्या बन जाएगा? एक सौ अड़सठ, ठीक है। यानी कि हमें दो संख्या याद कर रखना है, एक रखना है 79 और एक रखना है 89, तो क्या बन जाएगा? एक सौ अड़सठ। अब 79 में वर्णन किया गया था संसद का और एक सौ अड़सठ में वर्णन किया गया है विधानमंडल का, और संसद और विधानमंडल तो एक ही है, डिफरेंस केवल इतना है कि संसद राष्ट्र राष्ट्र स्तर पर काम करता है और विधानमंडल राज्य स्तर पर बात काम करता है, ठीक है। उसी प्रकार से राज्यसभा, राज्यसभा का वर्णन किया गया है अनुच्छेद 80 में। अब अनुच्छेद 80 में जब आप 89, देखिए हमेशा हमें क्या प्लस करना है? 89, यहाँ पर मैंने लिखा भी है, हमेशा आपको 89 प्लस करना है, तो क्या हो जाएगा? 169, ठीक है। तो राज्यसभा के यदि वर्णन अनुच्छेद 80 में किया गया है तो यदि हम अनुच्छेद 80 में 89 प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ उनहत्तर, यानी कि 169। तो विधान परिषद का वर्णन किया गया अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। फिर हम बात करें विधानसभा का, तो विधानसभा में भी हमें सेम करना है। लोकसभा का वर्णन किया गया इक्यासी में, तो इक्यासी में हम क्या जोड़ेंगे? 89 जोड़ेंगे, तो क्या हो जाएगा?
एक सौ सत्तर, ठीक है। तो विधानसभा का वर्णन किया गया है अनुच्छेद 170 में। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, परीक्षा में यहाँ से एक ना एक अनुच्छेद पूछ लिया जाता है और बेसिकली हम रट लेते हैं तो हमें याद नहीं होता, लेकिन एक छोटा सा यदि आप लॉजिक लगाते तो पूरी लाइफ इसको आप नहीं भुला पाएंगे। अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लें, ट्रिक को एक बार आप मन से बनाएं, आप अपनी कॉपी पर लिखें, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। चलिए हम बात चलिए हम समझ लेते हैं अनुच्छेद एक सौ अड़सठ को। तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में लिखा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा। जैसे कि हम आपको बता चुके हैं कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में इसका वर्णन किया गया है। जो राज्यपाल और सात राज्यों में विधान परिषद और विधानसभा से एवं अन्य राज्यों में राज्यपाल और विधानसभा से मिलकर बनेगा। देखिए सात राज्यों के लिए क्या क्या है, विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल। केवल सात राज्यों में तीन चीज़ों से मिलकर बनेगा विधानमंडल। बाकी के जो अन्य राज्य बचते हैं उनमें दो चीज़ों से मिलकर बनेगा। कौन कौन से? राज्यपाल और विधानसभा, ठीक है, राज्यपाल और विधानसभा। क्यों? क्योंकि केवल भारत के ऐसे सात राज्य हैं जिनमें कि विधान परिषद हैं। केवल सात राज्य ऐसे हैं जिनमें विधान परिषद है, बाकी के जो राज्य हैं उनमें विधान परिषद नहीं है, ठीक है। आगे मैं आप लोगों को समझाता हूं, बताता हूं वो कौन कौन से सात राज्य हैं, सातों को ट्रिक के माध्यम से याद भी करवा दूंगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर में। तो अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर में कहा गया है कि राज्यों में विधान परिषदों का उत्साधन एवं सृजन। कहा गया है कि कौन कौन से राज्यों में विधान परिषदें होंगी और उनका हम उत्सर्जन कैसे कर सकते हैं। यदि किसी राज्य में विधानसभा बनाना है, उसका निर्माण करना है, तो उसकी सारी की सारी प्रक्रिया दी गई है अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर में। अनुच्छेद अनुच्छेद एक सौ सत्तर में कहा गया है कि विधानसभाओं की संरचना, यानी कि भारत के जो राज्य हैं उनमें विधानसभाओं की संरचना कैसी होगी, तो अनुच्छेद एक सौ सत्तर में इसका वर्णन किया गया है। अब हम जान लेते हैं कि भारत के सात राज्य वो कौन कौन से हैं जहां पर विधान परिषदों का वर्णन किया गया है। भारत के केवल सात राज्य ही ऐसे हैं जहां पर विधान परिषद हैं, बाकी के राज्यों में विधान परिषद नहीं है, केवल क्या है, विधानसभा है, ठीक है। तो आपको अंतर याद रखना है। और ये सात राज्य हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है, ऑप्शन दिए जाते हैं कि निम्न में से किस राज्य में विधानसभा है, आप सेलेक्ट कीजिए, या फिर दिया जाएगा कि इनमें से विधानसभा नहीं है, आप सेलेक्ट कीजिए। तो सातों आपको याद होना बहुत ही ज़रूरी है। तो सातों को हम बहुत ही सरल ट्रिक के माध्यम से याद कर लेते हैं। देखिए ट्रिक बहुत ही सरल है, अब तुम करना जरा, ठीक है। ट्रिक सरल है, एक सेंटेंस है, एक वाक्य केवल आपको याद रखना है। अब तुम करना जरा, ये ऐसे सात राज्य हैं जहां पर विधान परिषदों का वर्णन है, जहां जिन राज्यों में विधान परिषदें हैं वो राज्य हैं, ठीक है। चलिए एक्सप्लेन कर लेते हैं। अब के ए से हमारा बन जाता है आंध्र प्रदेश, बी से हमारा बन जाता है बिहार, टी से हमारा बन जाता है तेलंगाना, यू से हमारा बन जाता है उत्तर प्रदेश, एम से हमारा बन जाता है महाराष्ट्र, करना से हमारा बन जाता है कर्नाटक और जरा से हमारा बन जाता है जम्मू कश्मीर। तो ये सात राज्य ऐसे हैं जहां पर विधान परिषदों के बारे में वर्णन किया गया है।
दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, मैं डिटेल वीडियो भी बना सकता हूँ, लोकसभा विधानसभा सारी चीज़ें एक एक करके मैं आप लोगों को समझा सकता हूँ। अभी केवल हमें अनुच्छेद याद करवाना था और बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें आप लोगों को बताना था। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने मित्रों के साथ शेयर करना और पीछे आप लोगों को चार और वीडियो दिख रहे होंगे उनको भी देखना है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में दबाना बेल आइकन, जिससे कि जो भी नया अपडेट आता है, नया वीडियो आता है, आप लोगों को मिल सके। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।